हेलो फ्रेंड्स, झारखंड के आदिवासियों की युवागृह। तो दोस्तों हम लोग इस वीडियो में यही बात करेंगे कि झारखंड में जो आदिवासी समूह पाए जाते हैं उनकी युवागृह को क्या कहा जाता है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि झारखंड के एग्जामों में यहाँ से क्वेश्चन लगातार पूछे ही जाते हैं। तो हम लोग यहाँ पर झारखंड के आदिवासियों के जो है कुछ समूह हैं उन्हीं का युवागृह को भी देखते हैं। तो चलिए हम लोग सारी चीज़ों को एक एक करके देखते हैं। तो आदिवासियों के शिक्षण संस्थान जिसको हम लोग युवागृह कहते हैं, यहाँ पर आदिवासियों का जो है शिक्षण प्रशिक्षण होता है, तो उन्हीं को हम लोग यहाँ पे युवागृह कहते हैं। यहाँ पर आदिवासियों में शिक्षण प्रशिक्षण संस्था या केंद्र होते हैं जिसे युवागृह कहा जाता है। युवा गृहों में जनजातीय रीति रिवाजों और परंपराओं का शिक्षण दिया जाता है। तो यहाँ पर जो है आदिवासियों के बीच में जो युवागृह पाया जाता है उसमें से जनजातीय रीति रिवाज जो है उनका क्या रीति रिवाज है, रहन सहन है, उनको बताया जाता है। साथ ही साथ में उनका जो परंपरा क्या है उसको किस प्रकार से आगे बढ़ाया जाए उसका शिक्षण दिया जाता है, यानी कि प्रशिक्षित किया जाता है वहाँ के यानी कि आदिवासियों के युवक युवतियों को। तो यही होता है इस युवागृह में। तो आप लोगों को ये जानकारी को ध्यान रखना है। यहाँ पर फिर देखते हैं विभिन्न आदिवासियों में इन युवा गृहों को अलग अलग नामों से जाना जाता है। अलग अलग आदिवासियों की युवा गृहों में प्रवेश करने और निकलने का समय भी अलग अलग होता है। साथ ही साथ युवा गृहों में नियमों में भी अंतर पाया जाता है। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि जो है विभिन्न आदिवासी समूह जो हैं उनमें जो युवागृह पाए जाते हैं उनको अलग अलग नामों से भी जानते हैं और अलग अलग आदिवासी समूह जो हैं उनका जो युवागृह होता है उसमें प्रवेश करने के लिए जो एज दिया जाता है यानी कि उम्र दिया जाता है और वहाँ से निकलने के लिए जो समय दिया जाता है, एज दिया दिया, दिया जाता है, वह अलग अलग होता है। सभी आदिवासी समूह में एक जैसा समय नहीं दिया जाता है। साथ साथ युवागृहों के नियमों में भी अंतर पाया जाता है। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि जितने भी यहाँ पे युवागृह पाया जाता है उसके जो है नियम भी है तो है कुछ, तो उन नियम में भी अंतर पाया जाता है। तो ये भी आप लोग ध्यान रखना है। अब हम लोग बात करते हैं कि आदिवासी समाज और साथ ही साथ में यहाँ पर उनका जो युवागृह है उनको क्या कहा जाता है। तो यहाँ पे एक तरफ है आदिवासी समाज, दूसरी तरफ है उसका युवागृह को। तो संथाल और गोंड जो है आदिवासी समाज है, आदिवासी समूह है, उनके युवागृह को कहा जाता है घोटुल या गोटुल। तो ये आप लोगों को याद रखना है, घोटुल या गोटुल जो है युवागृह वह संथाल और गोंड आदिवासी समाज में पाया जाता है। यहाँ पे फिर देखते हैं मुंडा, कोरा और असुर, ये तीनों आदिवासी समाज हैं, आदिवासी हैं। तो इनके जो युवागृह है उनको कहा जाता है गीतिओडा। गीतिओडा ये आप लोग याद रखेंगे। ये सब सारी चीज़ें वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। हो आदिवासी जो होते हैं उनके युवागृह को कहा जाता है गोती आरा। तो ये गोती आरा कहा जाता है हो आदिवासियों को। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। यहाँ पे संथाल, मुंडा और हो ये तो इम्पोर्टेंट है ही, तो इनका जो है आदिवासी समूह का आप लोग ध्यान रखेंगे जो युवागृह पाया जाता है। संथाल और गोंड का घोटुल या गोटुल, मुंडा, कोरा और असुर, इन तीनों का जो है एक ही कहा जाता है, उनको है गीतिओडा। हो जो आदिवासी हैं उनके युवागृह कहा जाता है गोती आरा। अब हम लोग आगे फिर देखते हैं यहाँ पर कुछ और है। तो यहाँ पर देखिए खड़िया आदिवासी समूह का जो है युवागृह को कहा जाता है गीतियो। तो गीतियो जो है वह खड़िया आदिवासी के युवागृह को कहा जाता है। कोरबा, कोरबा भी एक है आदिवासी समाज, उनका युवागृह को कहा जाता है टंडा। तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे, टंडा जो है वह कोरबा आदिवासी से संबंधित है। अब बात करते हैं उरांव के बारे में, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो उरांव का जो है युवागृह उसको कहा जाता है धूमकुड़िया या धूमकुरिया। तो ये इंपॉर्टेंट है, धूमकुड़िया या धूमकुरिया, यहाँ से क्वेश्चन लगातार पूछा जा चुका है। तो उरांव का जो है ये तो आप लोगों को याद रखना है। इसमें थोड़ा सा और हम लोग देख लेते हैं, कुछ जानकारी है। तो धूमकुड़िया में युवकों के लिए और युवती, इन दोनों का जो है प्रवेश होता है, चाहे इनके लिए अलग अलग युवागृह होता है। तो युवकों के लिए जो होता है उसको कहते हैं जोंक एड़पा या धांगर कुड़िया, ये कहा जाता है। और युवती लोग के लिए जो धुमकुड़िया होता है उसको कहते हैं हम लोग पेल एड़पा। तो ये दोनों नामों को याद रखना है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं जो युवक जो होते हैं उनके लिए जोंक एड़पा या धांगर कुड़िया कहा जाता है, उनका धुमकुड़िया को यानी कि युवागृह को, और युवती लोग के लिए जो होता है उसको पेल एड़पा कहा जाता है। ये उरांव से संबंधित है। तो आप लोगों को यहाँ पे क्वेश्चन हो सकता है घुमा के भी पूछ लिया जाए, तो आप लोग इसको आसानी से बना भी सकते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं बिरहोर के लिए, तो ये भी इंपॉर्टेंट। देखिए बिरहोर आदिवासी समाज का जो है युवागृह उसको कहते हैं गीती जोरी या गतियोरा या गीती ओड़ा। ये तीन नाम है जो बिरहोर के युवागृह को कहा जाता है, गीती जोरी, गतियोरा या गीती ओड़ा। और इसी में से यहाँ पे देख रहे हैं युवकों के लिए अलग होता है व्यवस्था और युवती लोग के लिए अलग व्यवस्था होता है। तो युवकों का देख रहे हैं आप लोग डोंडा कांठा कहा जाता है। बिरहोर जो युवकों के लिए जो है युवागृह उसको कहते हैं डोंडा कांठा, और युवती लोग के लिए होता है डिंडी कुंडी, ये युवती लोग के लिए होता है। तो ये दोनों अलग अलग होते हैं बिरहोर में, लेकिन अगर सामूहिक कहा जाए तो उसको कहते हैं गीतीजोरी या गतियोरा। युवक के लिए होता है डोंडा कांठा और युवती लोग के लिए होता है डिंडी कुंडी। तो ये आप लोग बिरहोर आदिवासी समाज में युवागृह को कहेंगे। अब यहाँ पर फिर से देखते हैं सौरिया पहाड़ी के बारे में। तो सौरिया पहाड़ी जो है वह भी एक आदिवासी समाज है, तो उनके जो है युवागृह उसको कहते हैं कोड़वा। कोड़वा है सौरिया पहाड़ी लोगों का युवागृह। तो इसमें भी युवकों के लिए अलग होता है और युवती लोग के लिए अलग होता है। तो युवकों के लिए जो होता है उसको कहते हैं मरसमक कोड़वा। यहाँ पे देख रहे हैं मरसमक कोड़वा जो है युवकों के लिए होता है और युवती लोगों के लिए होता है पेलमक कोड़वा। तो ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं यहाँ पर, और एक ही बार में अगर कहेंगे तो वह होता है कोड़वा। तो ये दोनों नामों को आप लोगों को ध्यान रखना है सौरिया पहाड़िया में भी। मरसमक कोड़वा युवकों के लिए और पेलमक कोड़वा युवती लोगों के लिए है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे फिर थोड़ा सा जानकारी है उसको भी देख लेते हैं। भूया को झारखंड में एससी यानी कि अनुसूचित जाति सूची में शामिल किया गया है। इनके युवागृह को घाघरा वासा कहा जाता है। तो ये थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा जानकारी जो है वो मैं अभी आप लोगों को बता दे रहा हूँ यहाँ पे कि भूया जो है उनको यहाँ एससी यानी कि अनुसूचित जाति में शामिल किया गया झारखंड में, लेकिन इनमें भी युवागृह पाया जाता है और इनके युवागृह को कहा जाता है घाघरा वासा। तो ये भी आप लोग ध्यान रख सकते हैं, ये आप लोग याद कर लेंगे। लेकिन यहाँ पे जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो तो ये सब सारी चीज़ें हैं जो मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया। तो एक एक करके सारी जानकारी को आप लोग देख लेंगे कि यहाँ पे जो है आदिवासियों के शिक्षण संस्थानों में क्या किया जाता है और यहाँ पे कौन कौन सी चीज़ों का प्रशिक्षण किया जाता है, तो और इनके जो युवागृह हैं उनको क्या क्या कहा जाता है, मैंने आप लोगों को बता दिया। तो यही था इस वीडियो में जानकारी कि झारखंड के आदिवासियों के युवागृहों के बारे में। तो यहाँ से क्वेश्चन एग्जामों में लगातार पूछे ही जाते हैं।